नमस्कार में हूँ अंजली और आप देख रहे हैं CNN News तो चले शुरात करते हैं आज की प्रमखबर से मतदाता हैं जबकि दिव्यांग मतदाताओं की संख्या 13,413 हैं जिले में असी प्लस के मतदाताओं की संख्या 36,972 हैं नए मतदाता सूची में इस वर्ष करीब 20,000 मतदाता जोड़े गए हैं जिले में जेंडर रेसियों 905 हैं चुनाव के लिए सारी व्यवस्था कर ली तैयारी में लग गया है कलेक्रेट सभागार में आयोजित पत्रकार वारता के दोरान जिलादिकादी ने कहा कि जनपद के पांच विधान सभा छेत्रों पर निश्पक्ष और शांतिपूर माहौल में मतदान कराने की सारी प्रक्रिया पूरी की जा चुकी हैं जनपद में क करीब 1350 बूथों पर वेब कैमरा लगाया जाएगा जोसे कहीं से भी बैठ कर देखा जा सकता है कोविट प्रोटोकॉल के तहें तो उसके सारे नियमों को फॉलो किया जाएगा सब बैनर पोस्टर खटाये जा रहे हैं और कलेक्टेट से भी खटाये हैं सबसे पहले सुरुआ किया चाहेंगे देखिए आज से ही आद्या साचा सहीता लागू हो गई है और आज हमने सारे हमारे SDM, CEO और ASOS के साथ मीटिंग करी है और सभी को टीमे बना के लगाया है हमने ख्ल हमारे 5 विदान साबाई जिसमें कुल 30 टीमें इसके लिए बनाई है और एक विदान साबाई में 6 टीमें है और सभी ने अपना कारिय प्रारंब कर दिया है और इसमें हमनें अद्याज से शुरूरात करी है और इसके अलावा भी सहर में जो बैनर पोश्टर लगे हैं वहाँ पे नगरपाली का के सयोग से हम ये कार्यवाई शुरू कर दिये हैं इसके अलवा हमारा ये प्रियास है कि अगले 24-48 घंटे के अंदर जितने भी ये प्रिचार प्रसार सामगरी लगी हुई है उसको हटा करके जो भारत निर्वाजनाय की ग मिटा दिया जाता है और हम प्रियास करते हैं कि अब जो उमिद्वार है या जो पॉलिटिकल पार्टी जो वो मिटा दें और अगर वह नहीं मिटाते तritis को मिटाते तो उनका जो व्य है उत्रप्रदेश में चुनाव के गोश्टना हुई है और आदर साचार संहिता लागू हो गई है और हमने इस पे कारिय भी शुरू कर दिया है जनपद में हम चुनाव से जुड़ी तैयारिया कर रहे हैं और इसमें मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि हमारे जनपद में कुल 18,91 वोटर है और इसमें पांच विधान सबाय है इसमें जो 96 विधान सबाय है वो SC के लिए रिजर्व कॉंसिट्वेंसी है मैला वोटर्स की संख्या हमारे यहां पर बड़ी है और हमारा जो जेंडर रेश्यो है वो 905 हो गया है इसके अलावा जो दिव्यांग मद्द सजा रहा है उनका भी हमने identification किया है इसके अलावा जो बूत हमारे critical है और जो vulnerable pockets है उनमें हमने वेव कास्टिंग की तैयारिया कर रहे है हमारे कुल यहां पर 268 बूत है और उसमें हम 50% से अधिक बूत अर्थाद 1134 से अधिक बूतों पर हम वेव कास्टिंग कराएंगे और उसमें उस camera के मादम से मद्दान की निगरानी की जाएगी और इसको कोई भी वेक्ति इसको कहीं से live इसको देख पाएगा इसके अलावा हम covid का जो protocol है उसको follow कर रहे है वेक्सिनेशन पे हम बल दे रहे हैं हमारे चुनाव में जितने भी कर्मचारी लगेंगे लगबक 10,000 क कर्मचारी वो सभी कर्मचारी जो है fully vaccinated हो गए है हमारे इसके अलावा जनपद में हमने प्रियास किया कि सभी को vaccination लगे और इसमें 96% हमारी first dose लग चुकी है इसके अलावा 57% लोगों को second dose भी लग गई है और 57% लोग ऐसे हैं जो fully vaccinated है चुनाव से जुड़ी जो अन्य तैया है सेक्टर मजिस्ट्रेट जो फ्लाइंग स्कूर्ड वगरा है और MCC जो लगी है उसका पालन कराना है उन सभी के हमने तैयारिया कर लिए और हम निश्पक्स और सांतिपुन मद्दान कराएंगे इसमें एक MCMC टीम होती है जो मीडिया मोनीटरिंग के लिए होती है जो पेड न्यूज को भी देखती है और सोशल मीडिया पे जो लोग ब्रामक प्रचार पसार फेलाते हैं या ऐसी चीज़े फेलाते हैं जिससे वियमनश्यता या जगड़े की स्तति उत्पन्न हो सकती है वि मलते हैं फिरएसे ही किसी बड़ी खबर के साथ तब तक की लिए नमस्कार I और देखते रहिए BNN News खबरों में अब तक लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर ऐसे ही किसी बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए CNN News